राजस्थान SSO Portal, राजस्थान सरकार की विभिन वेबसाइट्स एवम एप्लीकेशनों का उप्योग एकल यूजर नेम एवम पास्वर्ड, सिंगल साइन ओन के माध्यम से उपलब्ध कराने के लिए एक अनूठी और अपनी तरह की पहली इन हाउस पहल है, जो डिजिटल पह पहचान का उप्योग करके राजस्थान सरकार की विभिन वेबसाइट्स एवम एप्लीकेशनों तक केंव्रीकृत पहुँच प्रदान करती है, अब आपको अलग-अलग यूजर नेम और पास्वर्ड याद रखने की आवश्यक्ता नहीं है, एस एसो के माध्यम से राजस्थान सरकार के अधिकारियों, कर्मचारियों, निवेशिकों, इमित्र संचालकों एवम नागरिकों को अब एक दिजिटल पहचान दी जा रही है, इस पोर्टल के माध्यम से आप घर बैठे, आसानी से सभी ओनलाइन सेवाओं का लाब उठा स रखते हैं, ये पोर्टल सभी नागरिकों को एक ही प्लेटफॉर्म पर विभिन विभागों की ओनलाइन सेवाओं, जैसे इमित्र, जनाधार, रोजगार सेवा, विभिन भरती परिक्षाओं के लिए ओनलाइन फॉर्म भरना, चिरन जीवी स्वास्थिय बीमा योजना, ब विभिन विभागों की ओनलाइन सेवाओं का लाब लेने के लिए, लाभार्थी को सर्व प्रथम SSO पोर्टल पर ओनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूर्ण तहन शुल्क है, SSO ID के बिना आप स्वयम पूर्व में वर्नित किसी प्रकार की सेवा का ओनलाइन आवेदन नहीं कर सकते, SSO पोर्टल ओपन करने के लिए आप गूगल पर SSO राजस्थान सर्च कर सकते हैं, जिसके बाद आपको SSO राजस्थान का लिंक मिलेगा, जिस पर जाकर आप SSO पोर्टल ओपन कर सकते हैं, अत्वा आप ब्राउजर प करके भी, SSO पोर्टल ओपन कर सकते हैं, SSO पोर्टल पर राइट साइड में आपको लॉग इन तथा रजिस्ट्रेशन, दो आप्शन मिलेंगे, अगर आपकी SSO यूजर आईडी बनी हुई है तो आप यहां से लॉग इन कर सकते हैं, आज सर्फ प्रथम राजस्थान SSO पो आपको citizen, उद्योग, एवं government employees के लिए, अलग-अलग registration के options मिलेंगे, चुनकि हमें citizen registration करना है, तो हम इसमे citizen registration को select करेंगे, citizen registration में आप दो अलग-अलग तरीके से registration कर सकते हैं, एक तरीका है आप अपने जनाधार नंबर से registration कर सकते हैं तथा, दूसरा तरीका है कि आप अपने Google ID से भी registration कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन करने की प्रक्रिया का डेमो भी यहां अवेलेबल है, जिससे भी आप किस तरीके से रजिस्ट्रेशन किया जाता है, उसकी जानकारी ले सकते हैं. आज हम इन दोनों तरीकों से किस तरीके से रजिस्ट्रेशन किया जाता है, इसकी जानकारी प्राप्त करेंगे सर्व प्रथम जनाधार आईडी से किस तरीके से रजिस्ट्रेशन किया जाता है, वो प्रक्रिया आपको विस्तार से समझा रहे है उसके लिए सबसे पहले आप Registration टैब पर Citizen टैब सेलेक्ट करके जनाधार पर क्लिक करना है इस option में आपसे जनाधार ID अथ्वा जनाधार Enrollment Number पूछा जाता है यहाँ पर आपको अपनी जनाधार ID या जनाधार Enrollment Number एंटर करना है जनाधार ID एंटर करने के बाद जैसे ही आप Next का बटन दबाते हैं इस जनाधार ID में जितने भी Members है उन सब की लिस्ट आपको दिखाई देगी इस लिस्ट में से आप जिन्स भी Member की SSO ID बनाना चाहते हैं उस Member को आप Select करेंगे और Send OTP बटन पर क्लिक करना होगा जनाधार में Select किये गए Member से जुड़े Mobile Number पर One Time Password OTP जाएगा जिसे एंटर कर आपको Verify करना है OTP वेरिफाई करने के तुरंद बाद यह आपको SSO Register पेज पर ले जाएगा जहां आपको एक SSO User ID या User Name डिस्पले होगा SSO User ID या User Name अवेलेबल है या नहीं है इसके लिए आपको Right Side में Check Availability का जो बटन है उस पे क्लिक करके आपको चैक करना है कि यह जो प्रदर्शित SSO User ID या User Name है वो अवेलेबल है या नहीं इस User ID को हम अभी चैक करते हैं कि यह अवेलेबल है या नहीं है उक्त प्रदर्शित ID की स्थिती में हम देखते हैं कि यह जो SSO User ID या User Name लिया है वो अवेलेबल नहीं है अतरह हम इस SSO ID या User Name को चैंज करके जो User Name अवेलेबल है उसे चैक करेंगे आप अपनी सुविधा से अपना User ID बना सकते हैं अब हम इस नाम को बदल कर अपनी सुविधा से एक नया User ID अवेलेबल है या नहीं इसके बारे मैं चैक करते हैं जैसे ही आप इसको पुन्ह चैक करते है अगर यूजर नेम अवेलेबल है तो उस username के साथ वहां green tick आ जाएगा इस available username के जस्ट बाद आपको नीचे अपना password सेट करना है और same password आपको confirm password में डालना है आप साथ में अपना mobile number और अपना email address भी आपको enter करना है तथा फिर आपको नीचे दिये गए register button पर click करना है जैसे ही आप register button पर click करते हैं आपकी SSO ID create हो जाती है SSO बनाते टाइम एक बात का विशेश ध्यान रखें एक mobile number अथवा एक email ID से एक ही SSO ID बनाई जा सकती है अगर आपकी उस email या mobile से already SSO ID बनी हुई है तो आप उसी mobile या email पर दूसरी SSO ID नहीं बना सकते अब हम Google ID से किस प्रकार से SSO ID बनाई जाती है उसके बारे में जानकारी लेंगे उसके लिए अगेन आपको registration टैब पर Google आईकॉन पर click करना है या आपको Google के sign in page पर ले जाएगा जहाँ पर आपको अपनी Google की ID डालनी है Google की ID डालके आपको Google का password डालना है जैसे ही आप Google की ID और password डालेंगे ये आपको एक verification पेज पर ले जाएगा यहाँ पर आप अपने mobile के माध्यम से या अन्य तरीकों से अपनी Google की ID को verify कर सकते है यहाँ पर हम mobile number के माध्यम से Google ID को verify करने जा रहे हैं इसके लिए आपके mobile पर एक Google का OTP आएगा वो OTP डालकर जैसे ही आप उसको verify करते हैं ये page verification के बाद आपको पुन राजस्थान SSO portal पर ले जाएगा SSO पेज पर redirect होने के बाद पुनह SSO register वाला पेज खुलेगा जहां पर हमें again check availability के माध्यम से username available है या नहीं है वो चेक करना है तथा इसके बाद अपने पुनह username, password, mobile number और email एंटर करने के बाद register पे क्लिक करना है उप्रोक्ट दोनों तरीकों से जैसे ही आप register पे क्लिक करते हैं तब आपको यह एक success का message देगा कि आपकी नई SSO ID create हो चुकी इस पर जैसे आप OK पे क्लिक करेंगे तो यह आपको SSO portal के login पेज पर ले जाएगा login पेज पर आपके द्वारा बनाई गई नई SSO ID एवं password से आप उसमें login कर सकते हैं प्रथम बार login करने पर SSO portal पर सर्फ प्रथम आपको SSO profile page open होगा उस profile page पर आपको अपनी अन्य मानगी गई information को भरना है सभी आवश्यक सूचना भरने के बाद जैसे ही आप update पे क्लिक करते हैं तब आपकी SSO ID finally create एवं activate हो जाती है इस profile update के बाद आपको SSO portal का dashboard दिखेगा जहां पर आपको SSO portal पर उपलब्द विभिन सरकारी सिवाएं आपको दिखाई देंगी उपर आपको अपनी SSO ID शो होगी जहां दिये गए बटन पर आप कभी भी अपनी profile भी update कर सकते है तथा right side में logout, password change इत्यादी के option मिलेंगे इस प्रकार हमारी SSO ID बनाने की प्रक्रिया पूर्म होती है